हेलो दोस्तों, मैं आपकी होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं Wanderfullgarden. तो दोस्तों आज हम अब बात करेंगे अपने बहुत ही खूबसूरत से और बहुत ही प्यारे से प्लांट की, जो कि सैकुलेंट वैरायटी का ही होता है। और दोस्तों इस प्लांट का नाम होता है chicken feet plant भी आप बोल सकते हैं, या आप सैकुलेंट Christmas tree के नाम से भी इस प्लांट को नर्सरी से परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इस प्लांट की सारी केयर जानेंगे। इस प्लांट को दोस्तों मैं नर्सरी से ही लेकर आई थी, तब मुझे इसके बारे में ज़्यादा पता नहीं था, लेकिन ये देखने में मुझे इतना सुंदर लगा कि मैं इस प्लांट को लेकर आ गई। और ये मुझे सिर्फ टेन रुपीज़ का ही मिला था, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ज़्यादा छोटा था, अब तो काफ़ी बड़ा हो चुका है। सात आठ मंथ हो गए हैं इस प्लांट को मेरे पास, अब काफ़ी बड़ा हो चुका है। जब मैं इसे लेकर आई थी बहुत छोटी सी स्टेम थी, लेकिन बहुत सुंदर लगा ये मुझे देखने में। इस प्लांट की भी हमें केयर ऐसे ही करनी होती है जो और Kalanchoe की करनी होती है दोस्तों। ख़ास ये प्लांट हमसे केयर नहीं माँगता है, काफ़ी हार्डी प्लांट है। और मैंने इसकी थोड़ा सा ये ग्रोथ पे आया था तो मैंने इसकी कटिंग करके भी लगा दिया है। दोस्तों ये लीफ से और कटिंग से बहुत आराम से ग्रो हो जाता है। तो दोस्तों इस पर येलो कलर के फ्लावरिंग होती है, हालांकि मेरे प्लांट पे अभी तक नहीं हुई है, लेकिन मैंने देखा है इस पर येलो कलर की फ्लावरिंग होती है। और दोस्तों एक चीज़ और मैंने नोटिस करा है, Kalanchoe से कहीं ज़्यादा ये काफ़ी हार्डी प्लांट होता है। अगर हम इसमें सिर्फ पानी कम डालते हैं तो ये हमारे साथ काफ़ी अच्छे से बना रहता है। इस प्लांट में कम पानी की ज़रूरत होती है। और दोस्तों जब भी आप इस प्लांट को लाएं तो हो सके तो इसे छोटे ही पॉट में लगाएं। आप भी देख सकते हैं मैंने एक डिस्पोजल ग्लास है, मैंने उसी में इस प्लांट को लगाया हुआ है और काफ़ी टाइम से ये प्लांट मेरा इसी ग्लास में लगा हुआ है और काफ़ी अच्छे से ग्रोथ भी कर रहा है दोस्तों। क्योंकि Kalanchoe जो प्लांट्स होते हैं उन्हें छोटे पॉट की ही ज़रूरत होती है। वैसे दोस्तों ये प्लांट काफ़ी हाइट ले लेता है और इसकी जो आप स्टैम्प देख रहे हैं अभी तो बहुत आपको लग रही होगी बारीक सी, लेकिन काफ़ी मोटी स्टैम्प इसकी हो जाती है अगर हम इसकी केयर अच्छे से कर लेते हैं। बस दोस्तों इसे विंटर में तो बिल्कुल धूप में रखिए, लेकिन जैसे ही समर शुरू होती है इसको आप ऐसी जगह पे प्लेस करें जहां इसे छाया मिले और लाइट भरपूर मिले। सोइल इसकी आप वेल ड्रेन रखें। दोस्तों इसकी सोइल बिल्कुल हमें ऐसे ही बनानी पड़ती है जैसे हम अपने kalanchoe plant की बनाते हैं। इसकी इसकी सोइल में आप सैंड की मात्रा ज़्यादा रखें, क्योंकि दोस्तों इन प्लांट्स को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इसकी सोइल में दोस्तों अगर आप सैंड मिलाते हैं और आप इसकी सोइल में गार्डन सोइल ले सकते हैं थोड़ी सी, या आप वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखें कि जब आप सैंड मिलाएं तो जो इसकी जो सोइल होनी चाहिए वो थोड़ी भुरभुरी होनी चाहिए, क्योंकि जब आप भुरभुरी सोइल इसकी तैयार करेंगे तो आपका प्लांट काफ़ी अच्छे से उसमें रूट्स बनाएगा और आपका प्लांट काफ़ी अच्छा ग्रोथ करेगा।
दोस्तों, वो रही बात इसकी पानी की, तो पानी इन प्लांट्स को ज़्यादा नहीं चाहिए होता है। आपको पता है कोई भी हमारा kalanchoe plant होता है, हम ज़्यादा पानी नहीं करते। जब तक इसकी सोइल बिल्कुल सूख ना जाए तब तक आप इस प्लांट में पानी मत दीजिएगा। दोस्तों, मैं तो हमेशा अपने प्लांट में पानी देख कर डालती हूँ, क्योंकि जब हमारी सोइल भी सूख जाती है ना, उसके बाद भी हमारे इन प्लांट्स को पानी की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि इनकी स्टेम पर और लीफ में ना मॉइस्चर भरा रहता है। दोस्तों, बात कर लेते हैं हम अब फर्टिलाइज़र की। तो दोस्तों, आपके घर की कोई भी लिक्विड खाद है आप अपने प्लांट में डाल सकते हैं, या आप काउटन कंपोस्ट भी अपने इसमें लिक्विड बना करके डाल सकते हैं। काफ़ी अच्छा रहता है हमारे प्लांट्स के लिए। और एक बात और दोस्तों, जब आपके प्लांट पे फ्लावरिंग होने लगे, दोस्तों जब हमारे प्लांट पे फ्लावरिंग होने लग जाती है तो हमारा प्लांट ग्रोथ अपनी रोक देता है, और वो जब वो शीट बनाने लग जाते हैं प्लांट्स या मुरझाने लग जाते हैं तो हमारा प्लांट भी सूखने लग जाता है। तो मुरझाए हुए फूलों को आप कटिंग कर दें, इससे कि आपका प्लांट मरने से बच जाएगा। और दोस्तों, इसकी जब लेंथ काफ़ी अच्छी हाइट ले लेता है तो नीचे की जो लीफ होती है वो सूखने लग जाती है। आप उन लीफ को कट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों वो एनर्जी हमारे प्लांट से लेती रहती हैं, जबकि उनका कोई मतलब ही नहीं होता है। तो आप उन लीफ को कट कर दीजिए, और जब फ्लावरिंग खिल के बंद हो चुकी हो तो आप उसको भी कट कर दीजिए। और दोस्तों, इस प्लांट की आप बहुत आराम से कटिंग लगा सकते हैं। दोस्तों, इन प्लांट्स की कटिंग Kalanchoe जो होती है, इन प्लांट्स की कटिंग आप किसी भी मौसम में लगा सकते हैं। दोस्तों, इस प्लांट का नाम क्रिसमस ट्री किस कुछ इसलिए भी पड़ा होगा क्योंकि ये देखने में, मेरा प्लांट तो बहुत छोटा है, लेकिन आप जब देखेंगे तो ये देखने में ना बिल्कुल क्रिसमस ट्री की तरह लगता है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो भी थोड़ी बहुत भी यूज़फुल लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अपने किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक पे। बाय।